अस्सलाम वालेकुम, welcome to cook with pakistani mom. मेरे किचन में आज बन रहा है badami korma। Badami korma हम बनाएंगे मटन का, जिसके लिए ले लेंगे डेढ़ cup cooking oil. Cooking oil में हमें प्याज को सुनहरा करना है। ऑयल के गर्म होने का इंतज़ार कीजिए, फिर उसमें शामिल कर देंगे तीन दरमियाने साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज। प्याज के सुनहरा होते ही उसमें गोश्त शामिल कर देंगे। एक किलो गोश्त है बकरे का और एक पाव ले लेंगे दही। दही में जाएंगे दो टेबलस्पून पिसे हुए धनिए के, क्वार्टर टेबलस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून पिसी हुई लाल मिर्च का, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और लहसुन अदरक का पेस्ट। इन सब चीज़ों को दही में फेंट लेंगे। कोरमा मटन का बनाएं या चिकन का, उसमें टमाटर का इस्तेमाल नहीं होता है, बल्कि प्याज और दही का इस्तेमाल होता है। प्याज के हल्का सा सुनहरा होते ही उसमें गोश्त शामिल कर देंगे और गोश्त की हमें खूब भुनाई करनी है। तकरीबन छः से सात मिनट तक गोश्त को दरमियानी आंच पर खूब भूनेंगे और फिर इसमें शामिल कर देंगे दही में मिक्स किया हुआ मसाला। गोश्त अगर ताज़ा है तो इसमें मज़ीद पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। धीमी आंच पर हम इसे गलाएंगे और कवर करके रख देंगे। 45 मिनट्स में तकरीबन गोश्त गलकर तैयार हो जाएगा, लेकिन दरमियान में चेक करते रहेंगे। अभी इसमें मैंने नमक शामिल नहीं किया है। आधे घंटे के बाद गोश्त को चेक करेंगे और इसमें शामिल कर देंगे नमक। कुछ मसाले और हमें चाहिए होंगे, जिसमें अनारदाना, ज़ीरा एक एक टेबलस्पून, जावित्री चाहिए, थोड़ी सी काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, कुछ लौंग और दालचीनी का टुकड़ा। इन सब मसालों को हमें बस मोटा मोटा सा कूटना है या दरदरा सा ग्राइंड कर लें, फ़ाइन पाउडर नहीं बनाना है। कोरमे को गार्निश करने के लिए हमें चाहिए बादाम। बादामों को भिगो देंगे क्योंकि इसका छिलका हमें डिस्कार्ड करना है। गोश्त हाफ डन हो चुका है। अब इसमें शामिल कर देंगे नमक और इसे कवर करके मज़ीद थर्टी मिनट्स तक हल्की आंच पर पकाएंगे। फ्लेम को इस पॉइंट पर बिल्कुल स्लो कर देंगे और आधे घंटे के बाद हमें शामिल करना है कुटा हुआ मसाला। गोश्त अब बिल्कुल अच्छे से गल चुका है। हीट को बढ़ा लेंगे और मसाले को फिर अच्छे से भून लेंगे। कोरमे की बहुत ही मज़ेदार और आसान सी रेसिपी मैंने आज आपसे शेयर की है। ट्राई करें तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली से शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप सबको फ़राख़ी रिज़्क़ अता फ़रमाए। आइए अब अल्लाह की खूबसूरत सी नेमतों का और इस प्यारी सी ज़िंदगी का शुक्र अदा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।